Hello Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही क्विक रेमेडी लेके आई हूँ जिसके रिज़ल्ट भी आपको बहुत ही ज़्यादा क्विक मिलने वाले हैं। घर में मौजूद चीज़ों से ही आज मैं आपको एक ऐसा face pack बताऊंगी जिसके हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे भी हैं। आप इसको एक बार इस्तेमाल करें, आपको इतने अच्छे रिज़ल्ट मिलेंगे कि आप इसको डेली इस्तेमाल करने पे मजबूर हो जाएंगी। तो इस रेमेडी के लिए सबसे पहले हमें चाहिए होगा एक चम्मच बेसन। बेसन तो हमारे आम तौर पे घरों में मौजूद रहता है, हम इसे बहुत से पकवानों में इस्तेमाल करते हैं, मगर इसके जिल्द के लिए कितने फ़ायदे हैं इस बात से हम हमेशा बेखबर रहते हैं। इसी के साथ थोड़ी सी हल्दी इसमें शामिल करेंगे और इसी के साथ एक चम्मच दही। इन तीनों चीज़ों को बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हमारा ये एक क्विक सा face pack तैयार हो चुका है। आप भी इस रेमेडी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इसके बहुत अच्छे रिज़ल्ट्स हैं। इसको करना क्या है कि आपने इसका एक स्मूथ सा पेस्ट बना लेना है और इसको किसी भी ब्रश की मदद से अपनी स्किन पे अप्लाई करना है। कम से कम इस रेमेडी को पंद्रह मिनट के लिए अपनी जिल्द पे रहने दीजिए। उसके बाद अपने चेहरे को वॉश कर लीजिए। इंशाल्लाह आपको पहली बार में ही बहुत ही अच्छे रिज़ल्ट्स मिलेंगे, आपकी स्किन एकदम ग्लो करने लगेगी। इस रेमेडी के मुसलसल इस्तेमाल से आपके चेहरे पे मौजूद जितने भी दाग धब्बे, छाइयाँ या फिर डार्क सर्कल्स, सभी किस्म के मसाइल का ये एक बेहतरीन हल है। सो, इसीलिए अगर आप इसके बहुत ही बेहतरीन नताइज चाहते हैं तो इसको डेली बेसिस पे ज़रूर अप्लाई करें। इसको कोई भी आराम से इस्तेमाल कर सकता है क्योंकि इसमें कोई भी ऐसा इंग्रेडिएंट हमने इस्तेमाल नहीं किया जिसके किसी भी किस्म के कोई साइड इफ़ेक्ट हों। तो इसीलिए आप बेखौफ होकर इस रेमेडी को इस्तेमाल कीजिए, इंशाल्लाह इसके बहुत ही बेहतरीन रिज़ल्ट्स आपको देखने को मिलेंगे। अगर आपको आज की ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक बटन को प्रेस कीजिएगा ताकि मैं आपके लिए और भी ऐसी क्विक रेमेडीज़ लाती रहूं जिनके बहुत ही क्विक से रिज़ल्ट्स भी हों। इसी के साथ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कीजिए ताकि आपसे कोई भी नोटिफिकेशन मिस ना हो पाए। तो मेरी नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अपना अपने प्यारों का ख्याल रखें, मुझे भी दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।